खाने में चाहिए टेस्ट घर पर मंगवा कर खाएं सुंदरम का खाना।
तो सुंदरम है बेस्ट। फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें।
8969339666। हमारा पता है
Maa Gayatri ply, first floor, auto stand, Naugachia, NH 31।
सभी तरह के फास्ट फूड जैसे roll, chowmein, momos, biryani, noodles, सभी तरह के चाइनीज फूड के लिए जरूर पधारें।
Sundaram fast food, Rajendra colony मोड़, स्टेशन के सामने, नवगछिया।
नमस्कार, मैं हूं निधि झा और आप देख रहे हैं GS news. आइए शुरुआत करते हैं बिहार की प्राइम टाइम खबरें। बिहार में 34,000 शिक्षकों का पद खाली, हाई कोर्ट ने नीतीश सरकार से मांगा जवाब। बिहार में सेकेंडरी और हाई सेकेंडरी स्कूलों में बड़ी संख्या में शिक्षक पद खाली है। हाल ही में केंद्र सरकार ने भी इस मामले में बिहार को पहले स्थान पर रखा था। देश भर में सबसे ज्यादा बिहार की शिक्षा व्यवस्था खराब है, यह केंद्र सरकार की रिपोर्ट बताती है। गुरुवार को शिक्षकों की बहाली को लेकर हाई कोर्ट ने सुनवाई की हुई है। पटना उच्च न्यायालय ने इस मामले में नीतीश सरकार से जवाब मांगा है। लालू के खिलाफ रांची हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल, जेल मैनुअल उल्लंघन का आरोप। रांची में सजायाफ्ता लालू प्रसाद के खिलाफ रांची हाई कोर्ट में एक जनहित याचिका दाखिल की गई है। उनके खिलाफ जेल मैनुअल उल्लंघन का आरोप भी लगाया गया है। यह याचिका उनकी जमानत की सुनवाई के एक दिन पहले कोर्ट में दाखिल की गई। बीजेपी विधायक को कॉल करने पर लालू प्रसाद के खिलाफ बीजेपी भी रांची हाईकोर्ट में PIL दाखिल करने वाली है। बिहार में कोरोना को लेकर पटना हाईकोर्ट सख्त, सरकार ने मांगा पूरा ब्यौरा। पटना हाईकोर्ट ने राज्य में कोरोना महामारी को नियंत्रित करने के लिए की जा रही कार्रवाई का पूरा ब्यौरा आगामी 8 दिसंबर तक पेश करने का निर्देश दिया है। दिनेश कुमार सिंह व अन्य की याचिकाओं पर चीफ जस्टिस न्यायमूर्ति करोल की अध्यक्षता वाली खंडपीठ में गुरुवार को सुनवाई करते हुए कहा गया कि बिहार में कोरोना का नहीं होना मिथक मात्र बताया गया है। अचानक लगी आग में 75 वर्षीय वृद्ध महिला की मौत, घर का पूरा सामान जलकर राख। बिहार में इन दिनों अगलगी की घटना लगातार बढ़ती जा रही है। अगलगी की घटना में संपत्तियों का नुकसान तो हो ही रहा है, साथ ही जान माल का भी नुकसान हो रहा है। इस बीच कटिहार से एक अगलगी की घटना सामने आई है, जिसमें एक वृद्ध महिला की मौत हो गई है।
लालू के जाल में नहीं आए मांझी और सहनी, सरकार बनाने के लिए संपर्क साधने की राजद अध्यक्ष ने की थी कोशिश। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद की कथित ऑडियो के मामले में रांची जेल से आईजी ने अब जांच के आदेश दिए हैं। इसके बाद भी यह मामला शांत होने का नाम नहीं ले रहा। जेल से लालू प्रसाद की ओर से विधायक ललन पासवान को फोन करने पर सियासत गरमाई हुई है। इस बीच हम और वीआईपी के अध्यक्ष ने भी लालू प्रसाद को लेकर बड़ा खुलासा किया। पार्टी हम के अध्यक्ष जीतन राम मांझी ने कहा है कि लालू प्रसाद ने मुझे और मेरे विधायकों को संपर्क करने की कोशिश की, तो वहीं वीआईपी के अध्यक्ष दो कदम आगे बढ़ते हुए नजर आए। उन्होंने कहा कि जेल से लालू से बातचीत का वीडियो भी मेरे पास है, जिसको हासिल करने का प्रयास किया जा रहा है। पूर्णिया में बेखौफ चोरों का आतंक, दुकान से की 50,000 रुपए और मोबाइल की चोरी। पूर्णिया में एक सप्ताह से चोरों का आतंक अपने चरम सीमा पर पहुंच गया है। लगातार सातवें दिन बंद पड़े दुकान से करीब 50,000 नकदी सहित मोबाइल और एटीएम की चोरी हुई है। सहायक खजांची थाना क्षेत्र अंतर्गत शिवपुरी स्थित वैष्णवी स्टील फर्नीचर की दुकान में बने कमरे में इस चोरी की घटना को अंजाम दिया गया। लालू को जमानत नहीं मिली तो कल बंगले से होंगे बाहर, फिर से पेइंग वार्ड में किया जाएगा शिफ्ट। चारा घोटाला में सजायाफ्ता लालू प्रसाद की जमानत पर कल रांची हाई कोर्ट में सुनवाई होने वाली है। अगर लालू प्रसाद को जमानत नहीं मिली तो उनको रिम्स निदेशक के बंगले से बाहर कर दिया जाएगा। बंगले से लालू को रिम्स के पेइंग वार्ड में फिर से शिफ्ट कराया जाएगा। इसको लेकर अधीक्षक के नेतृत्व में तैयारियां की जा चुकी है। बिहार में फिर मिले कोरोना के 682 नए मरीज। राज्य में पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा पहुंचा 23,31,042। बिहार में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब धीमी हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी हर रोज हजारों की संख्या में पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से ताजा अपडेट जारी की गई है। इस अपडेट के मुताबिक राज्य में 682 लोग कोरोना के पॉजिटिव मरीज मिले। इसके साथ ही राज्य में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर 23,31,042 हो गई है। बिहार में फिलहाल 6,107 कोरोना के एक्टिव मरीज पाए गए हैं। भारतीय संविधान दिवस के मौके पर भागलपुर के कोर्ट परिसर में जिला विधिक सेवा प्राधिकार के द्वारा कार्यक्रम का आयोजन। भारतीय संविधान दिवस के मौके पर भागलपुर में कोर्ट परिसर में जिला विधिक सेवा प्राधिकार के द्वारा कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान जिला विधिक सेवा प्राधिकार के अध्यक्ष सह जिला जज अरविंद पांडे के निर्देश पर कोर्ट परिसर में न्यायालय कर्मियों को संविधान के मूल उद्देश्यों को बताया गया।
बक्सर में अपराधियों का तांडव जारी, 24 घंटे के अंदर 5 को मारी गोली। बक्सर में अपराधियों का तांडव जारी है, 24 घंटे के अंदर अपराधियों ने 5 लोगों को गोली मारी है। बक्सर जिले में दहशत का माहौल कायम है, लेकिन फिर भी पुलिस नींद से नहीं जग रही है।
Naugachia सहित आसपास के लोगों के लिए खुशखबरी, अब एक फोन घुमाओ घर पर सामान पाओ। अब बाजार जाकर ही राशन खरीदने की क्या है जरूरत, जब ओई मार्ट है आपके लिए तैयार। ओई मार्ट के मोबाइल ऐप व वेबसाइट से करें खुलकर खरीदारी, पाएं होम डिलीवरी। संपर्क करें 8340371787, 7325052437।